हलो राधे राधे कैसे हैं आप सभी वेलकम बैक टू माई चैनल पाके भी आरी फैमिली व्लोग्स तो यहाँ पर आप लेक सकते हैं दीच्छा आई वे हैं और कोई प्लान नहीं था कुछ भी नहीं था बस अटेंडम भी सब कुछ हुआ और आज नहीं अतनी ज्यादा पजल् कि आने वाले व्लोग में मैं आपको सब कुछ क्लियर करतूंगी बहुत बुरी तरह से ठक गई थी और इससे पहले हम लोग घुम के आए हुए हैं और वहाला व्लोग एडिट करने को था और मैंने ना तो दिन से ब्लोग भी नहीं अप्लोड किये हुए थे तो मैंने का चल में इतना साथ दिया इतना अच्छा मौसम है वैसे भी आज कल बारिस का सीजन है तो मौसम तो अच्छा होई रहा है बस थोड़ी थी ना उम बस बहुत है मतलब बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है तो हम लोग निकल चुके हैं और बस जा रहे हैं गंगा बहराज मैं तो जाती ही रहती हूं पर दीच्छा का बस इतना रहता है क्योंकि छोटे छोटे बच्चे हैं तो काम से आई कानपूर या शॉपिंग से आई या डॉक्टरों को दिखाने आई जो भी काम हुआ किया और चली गई तो छोटे बच्चों को लेके गुमना नहीं हो पाता है तो आज बस ऐसी प्लान बन गया एक्चुली क्या था ना कि समर्वेकिसं सारी मेरे बेटे की और दीच्छा के बच्चों की वेस्ट निकल गई और हम लोग सोचते ही रहे गए कि ठीक है चलो कहीं भार नहीं जा पा रहे हैं तो चलो आसपास ही कहीं घुम्फिल लेते हैं व तो कुछ टिसाइट ही नहीं हो पा रहा था ऐसे करते करते ना आ गई फर्स जुलाई से स्कूल खुल गया बच्चों के और आज ये व्लोग आज के आज ही आप लोगों के पास भाएगा मतलब आज है फिर्ट जुलाई तो आज के दिन हम लोग निकल पाए हैं वो भी कोई प गरेर से और मेरी गौत में बैड़ गई थी तो मैं ऐसे कह रही थी आज कहां कहां गूमा और आपने क्या क्या देखा तो आथी वही सब बता रही थी कि मैंने आज जो हमारे कानपुर में जो चिरिया घर है कानपुर जु तो वहाँ पर गय हुए थे क्योंकि बच्चों को हर चीज दिखानी बतानी बहुत जरूरी होती है तो आती को वहाँ पर ले गए ते बच्चों ने तो फूल इंज्वाई किया और नेक्स ब्लोग जब आएगा ना तब फिर मैं आपको आगे उसके बारे में सब कुछ बताऊंगी तो आती बता रही थी कि उसने क्या-क्या दे करने का बस जो हुआ सटेनली हुआ मुझे तो कुछ पहले से पता ही नहीं था और लेश्षा से सुवह Hundreds किया कि क्या उगए तो फिर पर प्रिपता चला की ठीक है दीडी वो भी दीच्चा का प्लान नीं बन पारा ता धिच्चा के तवियत खराब थी खैर कोई बात musique और हम लोग आ चुकी हैं कानपूर सौरी दीच्छा लोग आ चुकी हैं गुबना फिरना स्टार्ट हो गया है घर से खाना और खापी के निकले थे क्योंकि साथ में और भी गेस्ट आए हुए हैं अब वो गेस्ट आपको आने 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 वाले प्रॉपर मिलेंगे तो यह जादा रहती है बागी आज मौसम बहुत अच्छा था तो हवा बहुत अच्छी चल लएती हैं और गंगय वरास में हम लोग रुके नहीं थे बस गारी से घूम के निकल आया थे और इस समय हम लोग आये हुए हैं मोती जील की तरफ क्योंकि अथी को जूलना है जूले और जूले थे वो मतलब बारिश के विज़े से गीले पड़े हुए थे कुछ तूटे पड़े हुए थे तो मैंने का रहन दो और बापसी चलेंगी जब तो फिर मोती जील के पास में बहुत जूले गरा लगती हैं रिच्छा तुम भी बैठ जाओ आओ सही में कहरें जून लो डुकु दे टुकु कितना कूस है पैर से इकरो डुकु के पैर पकटे रहना करशित इस टुकु देगा थे हुए प्याई जो पहली बार वेटा लग रहा जूल यह डर गया डर गया डर गया दर गया आदर गया अप टो चिला रहा किस चुल कुस कुस क कुस थे बाइ नहीं रो रहा है इस वारे चूले में डूकू को बहुत डर लग रहा था तो फिर डूकू को हम लोगों ने दूसरी चूले में बठा दिया जिसमें वो बहुत कुछ तो नहीं नहीं गिरेगा डूकू इस टेरिंग पकड़वाती इस टेरिंग पकड़वाती जिस टेरिंग पकड़वा दूकू और कहिता तुम लों कानपूर आते बच्चों को घुमाते कहीं नहीं बच्चे की तक खुष हो जाते देखो पीटा कहीं से हुगी आओ इस परेंगी लादी इसने कसके अपरे हाग चला के सपोर्ट बैठा है ने जिक्तर लिलने उसको अब दीच उसे देखना उसे बैठ जो तो मुझे जा बैठ जो तो हुगी ऑफ इनकरो ओुटेज इसाइज अजय आई अवथेज अवथेजब दीच सेंख हो अग dez ए grazing तो बाल के उपर बेट जा बाल के उपर बेट जा बाल के उपर तेखिए बच्चे इतना ज्यादा खुर्शे बेट जा बाल के ईतना खुर्शे इतना ज्यादा खुर्शे उसके बाद में बच्चों की वही जो आदत रहती है चोटे चोटे से खिलोने अतीन ने बर्ल्ड घरह देखी तो तो उसका एक दम्मन कर गया लेने का तो अथी ने अपनी पसंद की बर्ड गेरा ले ली है तो बस हो गया बच्चों का घूमना फिरना और इसके बाद में आइस क्रीम गेरा खाने आ गये थे अथी या कर्शित बच्चों को रहता है ना आइस क्रीम खाने का पहुत रहता है तो बस यहाँ पर आइस क्रीम ले रहे हैं सभी लोगों ने आइस क्रीम खाई और उसके बाद में सिकंजी यहाँ पर जो शॉप में सिकंजी मिलती है इतनी बढ़िया सिकंजी मिलती है सोडा वाली और कई फ्लेवर में मिलती है नीवू, जीरा, सोडा, वाटर बहुत ही अच्छी वाली मिलती है तुरंत बना के देती है और मेरे भाई को सिकंजी बहुत पसंद है हम लोग को भी पसंद है इनों ने जो सिकंजी बनाई थी न इतनी बढ़िया सिकंजी बनी कि बिल्कुल सारी ठकान दूर हो गई तबियत एक्दम मस्त हो गई बिल्कुल इतनी बढ़िया वाली बनी थी कि जितनी तारी फ़रू उतनी कम है पहलो थो हम लोग नहीं पी रहे थे क्योंकि पेट भरा हुआ था उसके बाद में कहीं जाते थोड़ा बहुत खाते पीते रहते हैं लेकिन भाई बोला एक बार चके देखो बहुत टेस्टी है और भाई जब पीया ना इसको बहुत ज़्यदा टेस्टी लगी सच में और सब लोगों ने फिर सिकनजी पी और सब की तवियत कुस हो गई सब लोगों ने तारीफ करी कि यह सिकंजी वाके बहुत टेस्टी बनी हुई थी तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं नेक्स ब्लॉग का वेट कीजिए का रादे रादे